हेलो एव्रिवान और नमस्ते जी, वेलकम बैक तो माई चानल तो ये है लाशकर नगर मार्केट, मैं कुछ आच्चिली काम से आई थी यहाँ पर बट मार्केट देखकर मेरा मन कट गया कि अंदर एक बार जाकर देख दू तो चलिए मैं दिखाती हूँ और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें लास्ट पाइम मैं जोल्मा अंती की मोमो शॉप की तरफ से गई थी बट इस साइप में डूसरी तरफ से एंट्री ले रही हूँ और एंट्री लेते ही ये केपसी वाले लाइन है जहां पर ये स्टोर है प्रॉपर और इन्होंने एक्स्टेंट करके बाहर ऐसे हैंगर्स में बहुत की प्यारे-प्यारे टॉप्स और टी शिर्ट यहां पर रखे हुए थे स्ट्री हंड़र फिस्टी रुपीज से इनका स्टार्टिंग प्राइस था और साथी में यहां पर भाया ने हैंगर्स में ट्यूनिक टॉप्स की भी काफी अच्छी कलेक्शन लगा रखी थी त्री हंड़र बताने थे स्टार्टिंग प्राइस इनका और डिफिर्न कलर ऑप्शन भी था और उनके साथ ही दूसरे हैंगर में यहां पर उन्होंने शिर्ट और डेनिम्स और ट्रैक्ट पैंस की आईटम्स लगा रखी थी लाजपित नगर में आपको काफी सारे ऐसे हैंगर्स देखने को मिलेंगे और जिनमें आपको बहुत सारी ड्रेस या फिर टॉप्स मिल जाती है यह कॉटन की ड्रेस बहुत ही अच्छी लग रही थी इनके पास प्रिंटेड ड्रेस भी काफी अच्छी लगी थी ऐसे एसनिक स्कर्च आप किसी भी छोटे मोटे फंक्शन में पहन सकते हो एसनिक क्रॉप टॉप के साथ बहुत ही प्यारा लगेगा अगर आप इसे किसी जुंकिये के साथ पैर करते हो तो और इसका स्कार्टिंग प्राइस 300 रुपीज बता रहेते हैं भाई आप तरही जिगाओ पर 100 रुपे में आपको ऐसे जंक जूल्री मिल जाएंगी जो की क्रिस्टल या फिर वीदेट में आपको मिलती है इस शॉट में आपको हेवी एथनिक वेर जूल्री की बहुत ही प्यारी कलेक्शन मिल जाती है इनके पास कुंदन सेट या फिर चोकर स्टाइल काफी सारे अवेलिबल थे और अगर आप चाहें तो वो आपको कस्टमाइज भी बना कर देंगे यहाँपर तो आपको कोई भी marriage function attend करना हो तो फिर आप यहाँ से shopping कर सकते हो काफी प्यारी जूल्री सी और जुनके भी काफी प्यारे प्यारे थे और साती में इनोंने western हलके वाले भी रखे हुए थे बट मुझे इनका ethnic wear जूल्री बहुत ही जादा प्यारा लगा और यहाँ पर चूडियों की भी collection काफी अच्छी थी जो different colors में थे और mix match करके उन्होंने पहले से ही रखा हुआ था इस शॉप में काफी cool colors वाले hair extensions भी available है और pricing सभी सा different है यहाँ पर यह चूणियों की shop rich look store के पास available है इनके पास काफी varieties में चूणिया अवेलिबल थी और starting price है 250 रुपीज तो इनके पास काफी patterns available थे printed से लेकर mirror work भी available थे और बंदिनी print सारे ही print के चूणिया अवेलिबल थी और price range इनका सभी का different था वो depend करता है कि चूणिय में कितना काम किया हुआ है उपर इन्होंने heavy work वाले चूणिया टांग रखी थी और इनके पास बहुत सारे colors available थी बहुत ही प्यारा लग रहा था इनका collection लाश्पत नगर तो वैसली बहुत सेवसे एक्निक वैल के लिए तो आपको यहाँ पर काफी अच्छे बजट में काफी अच्छी चीज़े मिल जाती है यहाँ पर suits में आपको काफी design मिल जाते है color combination भी इनका बहुत प्यारा होता है और आपको जिस material में चाहिए आपको हलके material में चाहिए या फिर आपको heavy material चाहिए सारी options आपको यहाँ पर मिल जाएंगे तो जैसे यह सब basic आपको office के लिए या फिर market के लिए 750 rupees में trousers के साथ या फिर plazos के साथ यहाँ पर अच्छी collection मिल जाएंगी यह शॉप केटसी के opposite में है और इस शॉप में आपको बहुत ही जादा वराइटीज में नाइटीज के collection मिल जाती है तो मैंने पहले यहाँ से कई वारतनी मुम्मी के लिए नाइटीज खरी दी है और साथी में आपको cotton के अलावा होजरी material में भी आपको नाइटीज मिल जाएंगी या फिर night gowns मिल जाएंगे और price range यहाँ पे 250 से starting है तो आपको कोई भी color combination या फिर आपको जिस material में भी चाहिए आपको यह सारे provide करेंगी रास्ते में यहाँ पर plane या फिर ट्रोसेट स्टाइल के प्लाजो और पैंट्स अवेलिबल थी जो स्टार्टिंग 50 रुपीस का बता रहे थे रास्ते में आपको ऐसे हैंगर्स जगा जगा पे मिल जाएंगी और यहाँ पे 100 रुपीस स्टार्टिंग में जंग जूल्विस लगा रखी थी भाया ने और इन्होंने ड्रेस भी लगा रखी थी हैंगर्स में जो 450 रुपीस से starting price बता रहे थे और आपको लाजपनगर मार्गेट में ऐसे घर के लिए पजामी भी मिल जाएंगी जो 250 से स्टार्टिंग प्राइस बताते और ट्रेक सूट या फिर कुलोड और लड़कों के लिए भी टीशेट के काफी अच्छी वराइटीस मिल जाएंगी 500 की रेंच में आपको यहाँ पर सूट सेट्स मिल जाएंगी इस शॉप में आपको लेडीज और जैन्स दोनों के लिए ही बैल्स मिल जाएंगी काफी अच्छी कलेक्शन थी बैल्स यहाँ पर और प्राइस 100 रुपीस से स्टार्टिंग बता रहे थे हो और यहाँ पर इनका वालेट का कलेक्शन भी काफी अच्छा था और मटेरियल भी काफी अच्छा लग रहा था 250 रुपीस के रेंच में यहाँ पर फुटवेर की कलेक्शन काफी अच्छी थी तो इनके पास फ्लैक्स अवेलिबल थे बैली थी और कलर ओप्शन काफी जादा थे यहाँ पर अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें और थैंक यू सो मच पर वाचिंग